बेहद ऊर्जावान और पार्टी कार्यकर्ताओं में ऊर्जा भर देने वाले बेहद युवा कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष जीतू, jitu patwari जी हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। जीतू जी, आ, हाल ही में चल रहे घटनाक्रम को लेकर पूरे देश की मीडिया की निगाह मध्य प्रदेश पर थी, यहां पर थी। कहा जा रहा है दो दिन से आप सोए नहीं, अब आगे क्या?
नहीं, वो मेरा जॉब था, काम था और, अ, मैं मानता हूं कि अब लोकसभा के चुनाव की तैयारी आगे आगे हमारी कम से कम 12 से 15 सीट कांग्रेस पार्टी की यहाँ कैसे लोकसभा की आई उसका एक, अ, रोड मैप और साथ ही साथ भारत जोड़ो न्याय यात्रा राहुल गांधी जी की, जो युवाओं के लिए न्याय मांगते हैं, जो किसानों के लिए न्याय मांगते हैं, जो महिलाओं के लिए न्याय मांगते हैं, जो श्रमिकों के लिए न्याय मांगते हैं, जो एक ऐसा व्यक्ति जो विपक्ष की आवाज बन के देश में उभरा है। ऐसी, अ, परिस्थिति में जब देश में लोकतंत्र की आवाज को कुचला जाता है, जब लोकतंत्र पर खतरा है, प्रजातंत्र पर खतरा है, जब संविधान पर खतरा है, तब एक दृढ़ता से एक व्यक्तित्व जो पूरे देश में घूम रहा है, पद यात्रा करते हुए, पूरे देश में न्याय यात्रा करते हुए, उनकी यात्रा की मध्य प्रदेश में कैसे हम, अ, सर माथे पे ले और, अ, पलकों पे लेके उनको उनकी यात्रा कराएं, इसकी तैयारी है।
बिल्कुल। Kamalnath नकुलनाथ जी वाला प्रकरण हम क्या माने, अब पटाक्षेप हो गया, सारे मामले सुलझ गए।
छोड़ो कल की बातें, कल की बात पुरानी, नए दौर में लिख देंगे मिलके नई कहानी। सीधे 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 एक बात है, कुछ चक्र था भारतीय जनता पार्टी का, ट्रांसपेरेंसी थी मीडिया के संबंध में, मैं मानता हूं वो कल बीत गया है, कल से आज से नए दौर की बातें हो रही है।
चलिए लोक जी जी लोकसभा चुनाव सिर पर है, लोकसभा चुनाव की तैयारी कैसी है? दूसरा ये कि एक तो सीनियर नेता लड़ना नहीं चाहते चुनाव, नए नेता जिनका कहें हम जमीन पर उतनी पकड़ है नहीं, चुनौती बहुत।
हमने हर सीट पर सबसे योग्य व्यक्ति कौन है चुनाव के मुफीद से उसका सर्वे कर लिया है, उसकी बातें कर ली है, नेताओं से बातचीत कर ली है। जो जहां पार्टी जिम्मेवारी देगी लड़ेगा, एक भी नेता पीछे भी नहीं हटेगा। पर हमारी फोकस है कि हम 50% नए लोगों को, युवाओं को टिकट दें। उस पर कांग्रेस पार्टी ने गंभीरता से काम किया है और हम उस, उस ओर आगे बढ़ रहे हैं।
राहुल गांधी जी की भारत जोड़ो यात्रा, भारत जोड़ो न्याय यात्रा मध्य प्रदेश पहुंच रही। पिछली बार जब यात्रा हुई उसका फायदा भी आपको दो राज्यों में मिला, सरकार लौटी। इस बार क्या तैयारी है एमपी में?
नहीं, बात फायदे और नुकसान की नहीं है, बात है मोदी गारंटी की।
जी
उन्होंने देश के सामने, प्रदेश के सामने 2014 में कहा कि 2 करोड़ रोजगार की मोदी की गारंटी है, आज तक पूरी नहीं हुई। हर घर में ऐसा कौन सा घर है जहां बेरोजगारी नहीं हो।
जी
उन्होंने कहा मोदी गारंटी है, बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार। अब कौन सा घर ऐसा है जहां, कौन सा देश ऐसा है जहां पेट्रोल भी 100 से ऊपर, पानी भी बाटल मिलती वो भी 100 से ऊपर, जो, जो डीजल मिलता है वो भी 100 से ऊपर, और सरसों का तेल मिलता है वो भी 100 से ऊपर। मतलब पानी से लेके तेल से लेके पेट्रोल तक सब 100 रुपए।
जी।
ऐसा कौन सा देश है जहां 80% घर परिवार कर्जे में है, आप, मैं जब आपसे बात कर रहा हूं तो जो मीडिया जगत से चुने हुए लोग जो रोज बात करते हैं, रोज माइक लेके जाते हैं, ऐसा एक परिवार का साथी मुझे बता दे उस पर ईवीएम बैंक की नहीं आ रही हो। ऐसा कौन सा साथी है बता दे कि उसकी इस, इस तनख्वाह में उसका घर ईमानदारी से सही चल रहा हो। मैं मानता हूं कि उन्होंने कहा था 15 लाख काला धन मोदी गारंटी है, आज तक न 15 लाख आए न काला धन आया। उन्होंने कहा था किसानों की आय दुगनी कर दूंगा 2022 तक, मोदी गारंटी है, तो वो तो हुई नहीं। और दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी ने कहा गारंटी, सूचना की गारंटी दी जिससे करप्शन कम हो, मोदी ने उसको क्वेश कर दिया। हमने गारंटी दी, भोजन का अधिकार दिया, गारंटी थी हमारी। हमने गारंटी, कांग्रेस पार्टी ने शिक्षा की गारंटी दी थी कि हर बच्चे को शिक्षा मुफ्त मिलेगी, उसका अधिकार है। अब हम गारंटी दे रहे हैं एमएसपी की। हम स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट के आधार पर एमएसपी लागू करेंगे, कांग्रेस पार्टी गारंटी दे रही है। तो एक तरफ लोकसभा के चुनाव में कांग्रेस का वो इतिहास जिसमें गारंटियों का का, का एक कानून बना के दिया, और दूसरी तरफ मोदी की वो गारंटी जो मध्य प्रदेश में पिछली बार आए थे तो कह के गए थे 2700 का गेहूं बिकेगा, मेरी गारंटी है।
जी।
क्या हुआ उसका? क्या हुआ उसका कि उन्होंने कहा कि 2700 रुपए, 3100 में धान बिकेगा, 2 लाख नौकरियां देंगे। उन्होंने कहा 450 रुपए में बहनों को सिलेंडर देंगे। शिवराज जी ने कहा था 3000 रुपया मेरी बहनों को चुनाव में 1000 दूंगा, 1200 दूंगा, फिर 3000 दूंगा। ये BJP की और मोदी की गारंटियों का अभी 2 महीने पहले क्या हुआ उनका? तो सीधा कंसेप्ट क्लियर है, एक तरफ झूठ की गारंटी है, एक तरफ सच की गारंटी है। सच की गारंटी कांग्रेस के साथ है, झूठ की गारंटी मोदी और BJP के साथ है।
ठीक है, राम लला की प्राण प्रतिष्ठा हुई, क्या अब यहां पर कोई चूक गई कांग्रेस से, कोई चूक हो गई, आपने आमंत्रण ठुकरा दिया उसमें शामिल होने का?
जैसा हमने बार बार, हर बार, 100 बार मैं कह चुका हूं, फिर दोहरा रहा हूं, कांग्रेस पार्टी ने जो देश का संविधान है उसी आधार पर कांग्रेस का भी विचार है।
जी। जी।
जो प्राचीन भारत का विचार है उसी आधार पर कांग्रेस का विचार है। जो जिस धर्म का है उस धर्म के आधार पे वो अपनी जीवन पद्धति जी सकता है। मैं हिंदू हूं, भगवान राम का अनुयायी हूं, मेरे जैसे करोड़ों करोड़ लोग दुनिया भर में हैं, देश भर में हैं, वो भगवान राम के आस्था के साथ है। हमारे जीवन, उनकी जीवन पद्धति, हमारी जीवन पद्धति भगवान राम की जीवन पद्धति के आधार पर ही हम अनुसरण करते हैं।
जी।
राम मंदिर के हम दर्शन करेंगे, 100 बार करेंगे, बार बार करेंगे, 1000 बार करेंगे। राम यात्रा निकाल कर भगवान के मंदिर में जाएंगे।
जी।
ये भारतीय जनता पार्टी हमें चिन्हित नहीं कर सकती कि हमें कब जाना है और कब नहीं जाना है।
जी।
हमें डिक्टेट नहीं कर सकती सरकार कि आपको मंदिर में तब जाना है कि अब जाना है। ये इसका विरोध है। भगवान राम का कण कण में है राम, क्षण क्षण में है राम, राम की सांसें हैं मेरी, जिस दिन चाहेंगे ले लेंगे। तो उनसे अलग को सृष्टि का जो दिखता है और जो नहीं दिखता है, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष सब राम के हैं।
जी जी, आखिरी सवाल है और ठीक है, नकुलनाथ Kamalnath जी का आप कह रहे हैं मसला अब पटाक्षेप हो गया, उस पर आप बात भी नहीं करना चाहते हैं, ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन लगातार जो कांग्रेस नेता छोड़ रहे हैं पार्टी, आपके अध्यक्ष बनने के बाद चुनौती भी बड़ी थी, इनमें पूर्व विधायक भी हैं, इनमें लोकल और ग्रामीण स्तर के नेता भी हैं, अब क्या नहीं लगता आपको कि और बड़ी चुनौती पेश हो गई है ऐसे में?
मेरे पास एक लिस्ट है जिसमें 2018 से 2024 तक 67 लीडर्स ने पार्टी छोड़ी थी, जिसमें करीब 32 विधायक थे, वर्तमान विधायक, जिसमें जिला अध्यक्ष थे।
जी। जी,
अब 7 पदों पे बचे हैं, बाकी के सब कहाँ है, इतिहास हो गया है। ये एक कहानी है। दूसरी कहानी, अभी जब 2 महीने में जिसकी रेती की गाड़ियां चलती है, जिसको खदान खोदना है, नर्मदा की मां की छाती को छन्नी करना और बीजेपी के साथ होना है, वो बीजेपी के साथ जा रहा है, उसको स्वागत है, उसका धन्यवाद, जाए। अगर मां की छाती को खोद के उसको बीजेपी के साथ रहना है, हमें उसकी जरूरत ही नहीं है। उसको क्रेशर चलाना है और रॉयल्टी की चोरी करना है तो वो बीजेपी के साथ जाए। उसको बसें चलाना और परमिट नहीं देना है, जैसा गुना में बसों में लोग जल गए ग्यारह ग्यारह, और उस तरह की बसें चलानी है तो स्वागत है उसका, वो बीजेपी के साथ जाए। जिसका मन में दृढ़ता हो, दिमाग में स्पष्टता हो कि कांग्रेस की आइडियोलॉजी जिसमें एक ही भाव है, इंसानियत की रक्षा और लोकतंत्र की रक्षा और विपक्ष की भूमिका, हमें विपक्ष की पटरी दी है जनता ने, उसके साथ रह के हम प्रदेश की सेवा करना चाहता है, उसका स्वागत है, उसका, उसको पारितोषित है वो कांग्रेस पार्टी में। वही लोग हैं। अभी 2 4 5 छुटभैये नेता चले गए और आपने उन, उन सब बातों को सर पे चढ़ा लिया। ऐसे नेताओं का स्वागत है, बीजेपी लेके जाए। अशोक चौहान को लेके गई, जिन पे आदर्श घोटाले की बात बीजेपी ने की थी, वो लेके गई बंबई के दूसरे एक नेता जिनको केंद्रीय मंत्री बना रखा है, वो लेके गई हेमंत विश्वास को, जिसपे ईडी के छापे थे, उसको वो करप्ट कहते थे। तो ऐसे नेताओं को बीजेपी लेके जाए, स्वागत है उनका, वो बैगेज ले जाए। हम नई पार्टी, युवा पार्टी, ईमानदार पार्टी, कांग्रेस पार्टी नई बना के देश की और प्रदेश की जनता के बीच में जाएंगे और अगली सरकार बनाएंगे।
तो jitu patwari जी बहुत स्पष्ट कह रहे हैं कि जिसकी आइडियोलॉजी कांग्रेस की आइडियोलॉजी से मिलती है उसका बहुत स्वागत है और जिसे जाना है वो जाए, जिसकी आइडियोलॉजी कांग्रेस से नहीं मिलती है। अब युवा कांग्रेस है, नई कांग्रेस है, ऊर्जा के साथ चुनाव मैदान में उतरेगी। कैमरामैन अजय सिंह के साथ प्रशांत कटारे, News18 Madhya Pradesh, Chhattisgarh.